Good morning student, welcome to EDUFLY JEE-NEET. तो आज की, आज बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ें आपसे शेयर करने चल रहा हूँ। तो उसके पहले एक शेर सुनाता हूँ। कौन कहता है आसमान में सुराख नहीं होता, कौन कहता है आसमान में सुराख नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारों। तो jee mains 2021 इसी वीक आपका एडमिट कार्ड आएगा। जैसा कि आज की इंफॉर्मेशन है 2021 jee mains number of candidate जो बैठ रहे हैं, जो रजिस्टर्ड किए हैं अभी तक एग्जाम के लिए रजिस्ट्रेशन किए हैं, वो 22 लाख ऑलमोस्ट इक्कीस दशमलव इक्कीस पॉइंट सेवन फाइव लैक्स, लगभग मान जाओ 22 लाख कैंडिडेट। अब तक का कंट्री का सबसे बिगेस्ट एग्जाम सीबीटी से, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट से सबसे बिगेस्ट एग्जाम अब तक ऐसा कोई एग्जाम नहीं हुआ था, क्योंकि नीट से भी ज़्यादा, क्योंकि 2020 वाले बच्चे भी बैठे हैं। तो इस बार सबसे पहली इंफॉर्मेशन आज की जो री-, रिसेंट अपडेट है, 22 लाख कैंडिडेट, कैंडिडेट में आप अपीयर होने जा रहे हो। और जो जैसा कि थंबनेल में देखा है आपने कि अब सिर्फ NIT के लिए पढ़ना है, अभी एडवांस थोड़ा ब्रेक करेंगे, क्योंकि NIT पहले सिक्योर कर ले, NIT सिक्योर हो जाएगी, एक सीट सिक्योर हो जाएगी, तो आप जो है एडवांस के लिए कम से कम 2 से 3 महीने मिलेंगे आपको। आप अच्छे से प्रिपरेशन अब तक एडवांस पढ़ चुके, अब थोड़े दिन के लिए 2 महीने के लिए पॉज कर देंगे, सिर्फ मेंस के ही फोकस करेंगे ताकि NIT में अपनी एक सीट सुरक्षित हो सके। तो जैसा कि हमने, मैं आज बात करने चल रहा हूँ 2020 जो पिछली साल NIT का क्लोजिंग और ओपनिंग, ओपनिंग और क्लोजिंग रैंक है कि किस NIT में कहाँ किस रैंक से किस रैंक तक मिला है। तो सबसे जो टॉप, टॉप की NIT होती है NIT त्रिची, जो कि 1 नंबर पे है NIT त्रिची, इसकी लगभग 991 से 2497 पे बंद हो जाती है। ओपनिंग रैंक है 991, क्लोजिंग चौबीस सौ संतानवे, टॉप मोस्ट NIT, सबसे 1 नंबर की बढ़िया NIT है त्रिची। उसके बाद आता है सूरतकल, ठीक, कर्नाटका, सत्रह सौ बयासी, सत्रह सौ बयासी, उनतालीस सौ अड़तीस। फिर ये सेकंड नंबर की NIT है, सेकंड NIT टॉप, एक टॉप की NIT है। थर्ड नंबर वारंगल आता है, वारंगल 2628 से 4101। फिर जो फोर्थ नंबर की NIT आती कालीकट, 4672 से 6035 तक। राउरकेला उड़ीसा 4116 से 4828। NIT इलाहाबाद 5 नंबर की NIT चार हज़ार इसका एन आई चार हज़ार छः सौ उनचास से छः हज़ार पाँच सौ पच्चीस। फिर सबसे छः नंबर की NIT इलाहाबाद, सात नंबर पे आता है जयपुर। जयपुर चार हज़ार आठ सौ तिरालीस से सात हज़ार चार सौ उनसठ। NIT कुरुक्षेत्रा छः हज़ार पाँच सौ सड़सठ से दस हज़ार दो सौ पैंतीस। सूरत NIT सूरत सात हज़ार तीन सौ उनतालीस से दस हज़ार सत्तर। फिर NIT भोपाल चार हज़ार आठ हज़ार चार सौ छिहत्तर से ग्यारह हज़ार दो सौ सात। तो ये दस NIT टॉप टेन NIT हैं। अगर जिस बहुत सारे बच्चों का ड्रीम होता है जो आईआईटी में ऐसे समझ ले कि अगर आईआईटी में केमिकल इंजीनियरिंग मिल रही है तो वो ज़्यादा प्रीफर करते हैं NIT ट्रुची को, क्योंकि ये टॉप की NIT है, यहाँ पे प्लेसमेंट की कोई दिक्कत नहीं, तो यहाँ पे बच्चे ज़्यादा प्रीफर करते हैं। फिर बात करते हैं जो 21 NIT हैं उसमें दुर्गापुर हो गया छः हज़ार तीन सौ तिरासी से सात हज़ार छः सौ उनहत्तर तक, हमीरपुर नौ हज़ार छः सौ सत्तर सत्रह से चौदह हज़ार दो सौ छिहत्तर, दुर्गापुर नौ हज़ार एक सौ चालीस, ग्यारह हज़ार तीन सौ पैंतीस। NIT दिल्ली, बच्चे जो है दिल्ली ज़्यादा प्रीफर करते हैं कहीं, चूँकि नेशनल कैपिटल है तो यहाँ पे नौ हज़ार आठ सौ चौवन से बारह हज़ार एक सौ छप्पन। सिलचर दस हज़ार दो सौ सत्रह, पंद्रह हज़ार तीन सौ आठ। जालंधर NIT जालंधर दस हज़ार चार सौ चालीस, बारह हज़ार तीन सौ अड़सठ। NIT जमशेदपुर ग्यारह हज़ार पाँच सौ सैंतालीस, तेरह हज़ार चार सौ इक्यानवे। गोवा, बच्चों का फेवरेट डेस्टिनेशन गोवा, बारह हज़ार आठ सौ साठ से चौदह हज़ार नौ सौ पचास। रायपुर तेरह हज़ार दो सौ तिहत्तर, चौदह हज़ार नौ सौ अट्ठावन। उत्तराखंड पंद्रह हज़ार सात सौ उनचास, उन्नीस हज़ार तीन सौ पचासी। फिर बात करते हैं पटना तेरह हज़ार साठ से अट्ठारह हज़ार एक सौ उन्नीस। NIT आंध्रा चौदह हज़ार चार सौ तिरसठ, बाईस हज़ार पैंतालीस। मेघालय, मणिपुर, सिक्किम, ये सब बीस हज़ार। ये या यूँ या यूँ समझें मेघालय, मणिपुर, सिक्किम जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं, सेवन सिस्टर्स। यहाँ पे बात करते हैं श्रीनगर, ये श्रीनगर NIT श्रीनगर में जो ये रैंक आती है लगभग पंद्रह हज़ार के आसपास ही आती है। अच्छी जगह है, बच्चे जाते हैं यहाँ पे। पुडुचेरी ये भी पंद्रह हज़ार के आसपास आता है। मिजोरम देखें, मेघालय, मणिपुर, सिक्किम, कौन कौन सी? मेघालय, मणिपुर, सिक्किम अगरतला, नागालैंड, मिजोरम, ये जो स्टेट्स हैं इनमें जो NIT हैं इसमें अगर 20-22 हज़ार भी रैंक आती है तो आपको कोई ना कोई सीट मिल जाएगी। तो जिस हिसाब से अभी के जो रिसेंट अपडेट है आपके पास बाईस हज़ार में कंपीट करने चलो, पहले एक सीट रिजर्व करें। अभी जो 10-15 दिन 20 दिन बचे हैं इसमें सिर्फ jee mains पे फोकस करेंगे, अभी एडवांस के क्वेश्चन न लगाएं क्योंकि उससे समय किल होगा। जो मेंस का प्रिपरेशन है अब उसकी स्ट्रेटजी पे बात करें। सर आपने NIT के बारे में, टॉप NIT के बारे में बता दिया, तो उसकी अब प्रिपरेशन स्ट्रेटजी चेंज कर दें सभी बच्चे। तो अब हम प्रिपरेशन स्ट्रेटजी, स्पेशली मैं फिजिक्स पढ़ाता हूँ, आ, आ, मेरा जो स्पेशलाइजेशन है वो फिजिक्स को लेकर के है। तो मैं अपने सब्जेक्ट के बारे में मैं पिछले तीन साल से पढ़ा रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे NIT में भी हैं मेरे पढ़ाए हुए। तो अभी जो है किस हिसाब से फिजिक्स का पेपर का जो ट्रेंड रहा है jee mains को लेकर के, कैसे अब स्ट्रेटजी, कैसे तैयारी की जाए, किस चैप्टर को कितना फोकस किया जाए, उस पर हम अब हम बात करने वाले हैं। तो आप वीडियो के साथ बने रहिए। तो आप बात कर रहे हैं स्ट्रेटजी के बारे में, ये जो 10-15 दिन बचे हैं इसमें कौन से चैप्टर अच्छे से पढ़ें, कौन सा रिवीजन करें, कौन सी चीज़ें छोड़ के जाएं, तो इन सब चीज़ों पे बात कर रहे हैं। तो स्पेशली मैं फिजिक्स की फैकल्टी, बाकी आपको केमिस्ट्री के सर राहुल सर भी जल्दी ही अपलोड करेंगे स्ट्रेटजी। तो जो आपका मैकेनिक्स सेक्शन है जिसको यूनिट डायमेंशन हो गया, काइनेमेटिक्स हो गया, NLM friction, circular work power energy, circular motion, centre of mass और रोटेशनल डायनेमिक्स या रिजिड बॉडी डायनेमिक्स, ये टोटल मिला के छः क्वेश्चन आते हैं। तो अगर आपका मान लो कि रोटेशन अभी वीक है, रोटेशन नहीं हुआ है, लेकिन पांच क्वेश्चन, पाँच चौक बीस नंबर, यहाँ से ये पांच क्वेश्चन का जो सेट है एकदम कंप्लीट, सब इंटर कनेक्टेड हैं। अगर आपको ये चैप्टर्स आते हैं तो आसान लगेंगे। अगर आपने अभी तक पढ़ाई नहीं किया है, इसमें से कोई चैप्टर रिवीजन नहीं हुआ है, तो दोबारा उसको रिवीजन अभी मत करो, उससे बेटर है जो आसान चैप्टर है, जैसे आपका मॉडर्न फिजिक्स हो गया। मॉडर्न फिजिक्स में जैसे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो गया, एटम हो गया, न्यूक्लियाई हो गया, सेमीकंडक्टर हो गया, लॉजिक गेट हो गया, ये इसमें से कुल मिलाकर के मॉडर्न फिजिक्स, मैग्नेटिज्म, ईएमआई और एसी, तो चार क्वेश्चन इससे, कभी-कभी दो क्वेश्चन इसमें पूछता है, कभी तीन क्वेश्चन इसमें, तीन क्वेश्चन इसमें, तो कुल मिला के छह क्वेश्चन आते हैं। ईएमआई, मैग्नेटिज्म, ईएमआई और एसी कंफर्म तीन क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन उससे रहते हैं और तीन क्वेश्चन मान चलो कि मॉडर्न फिजिक्स से तीन से चार क्वेश्चन रहेंगे। फिर हम बात कर रहे हैं आपके पास एक क्वेश्चन ग्रेविटेशन का फिक्स है, हर साल आता है। फिर इलेक्ट्रोस्टैट, करंट इलेक्ट्रिसिटी और इंस्ट्रूमेंट एंड एरर, इसमें से मिला करके तीन क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन का वेटेज है, कभी कभी दो दो आ जाएगा। तो कुल मिला के चार क्वेश्चन का वेटेज यहाँ से बनता है, मतलब कंफर्म एक ग्रेविटेशन तो आना ही है। करंट इलेक्ट्रिसिटी छोड़ के मत जाइए, बहुत आसान चैप्टर है, सिर्फ किरचॉफ लॉ से अगर आपको किरचॉफ लॉ हैंडल करने आता है तो आप सारी चीज़ें करंट इलेक्ट्रिसिटी के कर सकते हैं। जैसे आरसी सर्किट हो गया वो भी देख के जाएंगे। फिर आपके पास किरचॉफ लॉ को हैंडल करने आना चाहिए, जो उसमें how to convert galvanometer into voltmeter, how to convert galvanometer into ammeter, वो सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए। तो ये जो है सेक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट है और आसान होते हैं, ऐसे कोई टफ चैप्टर नहीं है ये सारे। फिर हम बात कर रहे हैं आपका हीट वन एंड हीट टू। हीट वन का मतलब होता है जैसे आपका के टी जी हो गया, बेसिक जो आपका, अ, हीट ट्रांसफ़र हो गया, कंडक्शन कन्वेक्शन रेडिएशन, कैलोरीमेट्री हो गई, ये हीट वन का पार्ट है। बेसिक थर्मोडायनेमिक्स जो पूरा है हीट टू, कुल मिला के दो क्वेश्चन आते हैं, दो से तीन क्वेश्चन कभी-कभी बन जाते हैं, लेकिन दो ही क्वेश्चन का वेटेज मान के चलें, दो क्वेश्चन इससे रहते हैं। फिर बात कर रहे हैं रे ऑप्टिक्स और वेब ऑप्टिक्स। रे ऑप्टिक्स मतलब ऐसे मान के चलें कि रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, चाहे प्लेन मिरर का हो, कॉन्वेक्स का हो, कॉनकेव का हो, फिर उसमें कॉम्बिनेशंस पे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। तो कुल मिलाकर के इसका जो रे ऑप्टिक्स का वेटेज है दो एक क्वेश्चन का है। कभी-कभी वे, वेब ऑप्टिक्स जैसे इंटरफेरेंस हो गया, डिफ्रेक्शन हो गया, पोलराइजेशन हो गया, इसमें नंबर ऑफ फ्रिंजेस कितनी फॉर्म होंगी, फ्रिंज विड्थ क्या होगा, इस पे कई कई बार क्वेश्चन आते हैं। तो बस एक बार अगर बेसिक फार्मूले अगर आपको आते हैं तो इसे रे और वेब से हो जाते हैं, दो से तीन क्वेश्चन इससे बनते ही हैं। फिर विस्कोसिटी की बात करें, सॉलिड, सॉलिड और फ्लूइड की बात करें या सरफेस टेंशन, एक, एक या दो क्वेश्चन होते हैं। S H M wave, sound wave दो से तीन क्वेश्चन होते हैं। तो कुल मिलाकर के ये पच्चीस क्वेश्चन का जो सेट बता रहा हूँ ये सारे, इसमें जो हलवा टॉपिक है जिसको बोलते हैं सिर्फ फार्मूले पढ़ो और आंसर निकालो, उसमें सबसे हलवा टॉपिक लिख लें ताकि वही पढ़ के जाएं। मतलब इस टाइम पे अगर रोटेशन पढ़ रहे हो उससे बेटर है कि मॉडर्न फिजिक्स अच्छे से तैयार कर लो, सेमीकंडक्टर अच्छे से तैयार कर लो, एटम न्यूक्लियाई के कॉन्सेप्ट अच्छे से देख लो, प्रीवियस ईयर उसके कर लो, ठीक, rather than focusing the, uh, rotational dynamics, ठीक। तो जो हलवा टॉपिक है जैसे आपको मैंने बताया मॉडर्न फिजिक्स कर लो, ग्रेविटेशन अच्छा टॉपिक है, gravitation, current electricity, unit dimension से एक क्वेश्चन पक्का रहता है, वो छोड़ता ही नहीं, हर साल एक क्वेश्चन यूनिट डायमेंशन कहीं जाता ही नहीं वो, ठीक। फिर इधर बात करें, अ, जैसे काइनेमेटिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट रिलेटिव मोशन पूछता है या फिर प्रोजेक्टाइल मोशन पूछ देगा। बहुत basic basic maximum range, height क्या होगी, अ, टाइम पीरियड क्या होगा दो पार्टिकल के बीच में, इस तरीके से आपका जो काइनेमेटिक्स वाला सेक्शन है वहाँ से क्वेश्चन कवर होते हैं। तो अगर आपने थॉरोली अभी तक अगर जो भी चैप्टर पढ़ लिए हैं ना उसको बस रिवाइज करें, रादर देन फोकसिंग अभी एक आध दो चैप्टर अगर रह गए हैं तो उसको जेई सेकंड के लिए तैयारी करें। अभी जो है उसको ज़्यादा टाइम दे करके जो चीज़ें आपकी तैयार हैं उसको बहुत सारा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत होती है। ऐसा माने कि अगर एक ऐसा होता है कि मान लो मेरा खूब तैयारी अभी है, मैंने अगर कोई चैप्टर पढ़ा, मान लो कि ई एम आई ए सी अभी पढ़ा मैग्नेटिज्म, तो आज तो मेरा तैयार है, लेकिन दो महीने बाद गारंटी नहीं होती कि वो तैयार भी रहेगा, उसको रिवाइज रिवीजन की ज़रूरत पड़ती है। तो क्या करना चाहिए, आपको प्रैक्टिस करनी है उसकी जो आपका बहुत अच्छा चैप्टर था, आपने तीन चार महीने पाँच महीने या लॉकडाउन के पहले पढ़ाई की थी क्लास इलेवेंथ में, उस पर ज़्यादा फोकस करो। और चैनल पे आपको सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे, मैंने अब लगभग डेढ़ सौ वीडियो धीरे धीरे डाल चुके हैं। तो आप अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे और आपको प्रॉपर जो है कंटेंट जेई लेवल का कंटेंट बता रहा हूँ, मतलब बोर्ड लेवल का तो है ही, जेई लेवल का उसमें प्रीवियस पी वाई क्यू भी डिस्कस किया हूँ चैप्टर वाइज। तो आप बस सारी चीज़ें एक बार अच्छे से उसको अच्छे से कर लेंगे, जो आपने इलेवेंथ में पढ़ाई किया था उसको अच्छे से कर लेंगे। तो आपका मुझे लगता है कि अगर आप इतना चीज़ें कर पा रहे हो, अगर एक आध चैप्टर अगर मान लो कि सॉल वेव ऑप्टिक्स छूट गया है तो उसमें बस नंबर ऑफ फ्रिंजेस देख के जाओ। वाई डी एस सी एक्सपेरिमेंट आता है, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट बहुत फेवरेट टॉपिक है, मतलब jee mains का बहुत फेवरेट टॉपिक है वाई डी एस सी एक्सपेरिमेंट। उसमें फ्रिंज बिट पूछते हैं, नंबर ऑफ फ्रिंजेस पूछ लेते हैं, तो वो सब आता ही है। बाकी S H M wave, sound wave, ये तीनों का कंबाइंड पढ़ें, हो सकता है कभी-कभी इंटरलिंकिंग कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन होते हैं तो वो फ़ायदे कर जाते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, दो हज़ार इक्कीस आपके लिए मतलब बस ये बोलते हैं ना कि दो हज़ार इक्कीस एक सीट NIT में सिक्योर कर लो, एक सीट, बाकी जेई एडवांस तो फोड़ोगे ही, लेकिन जो मैं बोला हूं ना कि अभी सिर्फ NIT सिक्योर करना है, अभी ये नहीं देखना है कि मैं एडवांस लेवल का क्वेश्चन करूं क्या करूं, अभी सिर्फ फोकस सिर्फ NIT पे होना चाहिए। और ये आपके लिए सही भी है। अगर आप NIT पे, NIT में एडमिशन आपका नहीं हुआ, आप एडवांस की तैयारी करते रह गए और मेंस अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए, तो मतलब, अ, बहुत सारी बातें सुनने को मिलेंगी। इससे बेटर है अभी फोकस होकर के NIT के लिए अच्छे से एडमिशन, मतलब एक सीट सिक्योर कर लो, अच्छे रैंक लग जाएं, बीस दिन बाद आपका रिजल्ट भी आ जाएगा, मतलब एग्जाम के पाँच दिन बाद रिजल्ट भी दे देगा, तो आपको उसी टाइम पता चल जाएगा कि हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो वो सब आपके लिए अच्छा रहेगा। तो बेटर है कि अभी NIT के लिए पढ़ाई कर लें और एक सीट सिक्योर कर लें। अगर आप फिजिक्स की स्ट्रेटजी जैसे मैं बताया हूँ कि अभी जो चैप्टर छूटे हैं वो अभी ना करें, जो आसान है उसको जो आपने रिवीजन ऑलरेडी किया है उसको बार-बार रिवीजन करें, उसको प्रैक्टिस करें, उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा लगाएं, बस यही अभी करना है। रादर देन कि दिन भर कोचिंग जा रहे हो, आराम से मस्त इंजॉय कर रहे हो, कोचिंग में जा कर के खूब पढ़ रहे हो, मतलब आठ आठ घंटे क्लास, उससे कोई बेनिफिट नहीं होगा अभी अभी के लिए, क्योंकि जो आपने एक दो एक साल डेढ़ साल पहले पढ़ी है उस पर ज़्यादा फोकस करो, उसमें ज़्यादा चीज़ें आप फोकस करोगे तो अच्छे नंबर आपको मिलेंगे।
अभी तुरंत मगअप करके चीज़ें रट करके कोई फ़ायदा नहीं है। मतलब आपको एक सही डायरेक्शन बता रहा हूँ, अभी मगअप करके कोई फ़ायदा नहीं, जो आपकी चीज़ें बहुत अच्छी स्ट्रांग है उस पर तैयारी करें। तो wish you all the best to all the students जो इस चैनल पे हैं, जिनको अच्छा लगता है वीडियो, तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें अगर आप चैनल पे नए हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you all of.